Welcome back everyone, welcome to civil services study. देखिए UPPSC 2019 की Test Series चल रही थी, 96 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे। ये है टेस्ट नंबर 97। फोकस करेंगे इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। बेल आइकन को प्रेस रखना लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। एक लाइक कर देना अगर टेस्ट पसंद आता है तो। यहाँ दो प्रश्न हैं, इनका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट नंबर 97 फॉर UPPSC upper subordinate 2019। तो प्रश्न क्रमांक संख्या एक क्या कहती है, इनमें से किसे राष्ट्रपति शपथ नहीं दिलाता? भारत के जो राष्ट्रपति हैं निम्नलिखित में से किसको शपथ नहीं दिलाते हैं? मुख्य न्यायाधीश को। मुख्य न्यायाधीश को शपथ भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिलाई जाती है, करेक्ट है। और प्रधानमंत्री को भी राष्ट्रपति के द्वारा ही शपथ दिलाई जाती है। उपराष्ट्रपति को भी राष्ट्रपति के द्वारा ही शपथ दिलाई जाती है। लेकिन लोकसभा अध्यक्ष तो शपथ ही नहीं लेता। लोकसभा अध्यक्ष तो शपथ ही नहीं लेता, तो शपथ दिलाएगा कौन इनको? क्योंकि लोकसभा का जो अध्यक्ष है वो तो सदस्य के रूप में पहले शपथ ले लेता है ना, तो सदस्य के रूप में पहले शपथ ले लेता है। तो फिर यहाँ पर जो है, जो राष्ट्रपति हैं वो लोकसभा के अध्यक्ष को शपथ नहीं दिलाते। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि लोकसभा का मेंबर है, मेंबर बना होगा तो शपथ ली होगी, फिर वो मेंबर बन के ही आपस में वोटिंग करके किसी एक को अध्यक्ष बनाते हैं ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नहीं दिलाता तो लोकसभा के स्पीकर को। वर्तमान में लोकसभा का अध्यक्ष कौन है, जरा comment करके बताइए। तो क्वेश्चन नंबर टू है, किस समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन के रूप में जाना जाता है? प्राकलन समिति की जुड़वा बहन के रूप में जाना जाता है किसको? लोक लेखा समिति को। किसको? लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन के रूप में जाना जाता है। देखिए प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं और लोक लेखा समिति में कितने होते हैं? बाईस होते हैं। पंद्रह होते हैं इसमें लोकसभा के और सात होते हैं राज्यसभा के। पंद्रह होते हैं लोकसभा के, सात होते हैं राज्यसभा के लोक लेखा समिति में। काम क्या है लोक लेखा समिति? जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है उसके प्रतिवेदनों की जांच करती है लोक लेखा समिति। सरकारी उपक्रम समिति में भी बाईस मेंबर होते हैं, पंद्रह लोकसभा के और सात राज्यसभा के। लेकिन यहाँ पर जो प्राकलन समिति है उसको जुड़वा बहन कहा जाता है। हाँ, लोक लेखा समिति जो है उसको जुड़वा बहन कहा जाता है प्राकलन समिति की।
और ये जो समिति बनाई जाती है वो एक वर्ष के लिए निर्धारित की जाती है। इसे लघु लोकसभा भी कहते हैं, याद रखिएगा। और समिति के जो सदस्यों का संसद द्वारा प्रत्येक वर्ष आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत प्रणाली की सहायता से चयन किया जाता है। और इस समिति के अध्यक्ष का जो मनोनयन है वो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है तथा लोकसभा सचिवालय इस समिति के कार्यालय की भूमिका अदा करता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसे भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है? भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कौन है? इंपॉर्टेंट है प्रश्न, बहुत बार पूछा है, लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन है भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर जो कॉर्नवालिस है वो जमींदारी व्यवस्था लेकर आया था और भारतीय सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर फोर है, पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य क्या है? लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देना, राजनीतिक पार्टियों का समर्थन करना। देखिए सी तो गलत है, राजनीतिक पार्टियों का समर्थन करना ऐसा कुछ भी नहीं है पंचायती राज व्यवस्था में। हाँ, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देना है, सही है ये। और विकास की प्रक्रिया में जन भागीदारी को सुनिश्चित करना, ये भी है, करेक्ट है। तो इसका आंसर दो करेक्ट हो गए, तो इसका आंसर हो जाएगा ए और डी, ऑप्शन नंबर बी। और पंचायती राज शुरू कहाँ हुआ था सबसे पहले भारत में? पंचायती राज सभी को पता होगा, दो अक्टूबर को नागौर राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई थी। नागौर कहाँ पर है? राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इनमें से कौन सी समिति पंचायती राज व्यवस्था में सुधार हेतु गठित की गई है? कौन सी समिति है जो पंचायती राज व्यवस्था में सुधार हेतु गठित की गई है? एल एम सिंघवी समिति, एल एम सिंघवी समिति है। और दूसरा है पी वी के राव समिति, ये भी है। अशोक मेहता समिति, अशोक मेहता समिति भी है पंचायती राज से संबंधित, तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। और जो इनका ये बॉस हैं वो देखा जाए तो वो कौन है? बी आर मेहता, बलवंत राय मेहता। बलवंत राय मेहता ने पंचायत को तीन स्तरों में बांटने की सिफारिश की थी। उन्हीं के द्वारा, उन्हीं के प्रयत्नों के द्वारा जो पंचायत है उसको तीन स्तरों में बांटा गया और अशोक राय मेहता ने दो स्तरों में बांटने की सिफारिश की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित संविधान संशोधन है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1993, ये है, करेक्ट है। चौंसठवां संविधान संशोधन 1989, ये भी है। चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1993, देखिए नगर पालिकाओं से संबंधित है। किससे संबंधित है? नगर पालिकाओं से संबंधित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, क्योंकि ये दोनों है ना, ए और बी।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यता के लिए कौन सा असत्य है? देखिए, सुप्रीम कोर्ट का अगर आपको जज बनना है, न्यायाधीश बनना है, तो आपको भारत का नागरिक होना पड़ेगा, करेक्ट है। किसी उच्च न्यायालय में कम से कम पाँच वर्षों तक न्यायाधीश के रूप में कार्य करना होगा, ये भी करेक्ट है। और किसी उच्च न्यायालय में, किसी राज्य के हाई कोर्ट में लगातार दस वर्षों तक वकालत करनी होगी, मतलब अधिवक्ता रहा हो। तीनों के तीनों करेक्ट हैं अगर न्यायाधीश बनना है तो सुप्रीम कोर्ट का। वह प्रधानमंत्री की दृष्टि से कानून का उच्च कोटि का ज्ञाता हो। देखिए, कानून का उच्च कोटि का ज्ञाता तो हो, लेकिन प्रधानमंत्री की नज़रों में नहीं, बल्कि राष्ट्रपति की नज़रों में। राष्ट्रपति की नज़रों में कानून का ज्ञाता हो, ना कि प्रधानमंत्री की नज़रों में। क्वेश्चन नंबर एट है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट एक ही बात है। लोकसभा एवं राज्यसभा के साधारण बहुमत द्वारा, केवल लोकसभा के विशेष बहुमत द्वारा, साबित कदाचार एवं असमर्थता के आधार पर संसद के प्रत्येक सदन द्वारा विशेष बहुमत पारित कर राष्ट्रपति के आदेशानुसार या संसद के प्रत्येक सदन में विशेष बहुमत द्वारा राष्ट्रपति की स्वीकृति के उपरांत। देखिए, केवल लोकसभा के द्वारा बहुमत पारित करके तो इसको हटाया नहीं जा सकता, संसद के दोनों सदनों को शामिल होना पड़ेगा, और ये साधारण बहुमत से नहीं होगा ऐसा काम, विशेष बहुमत से होगा। तो संसद के प्रत्येक सदन में विशेष बहुमत द्वारा राष्ट्रपति की स्वीकृति के उपरांत है, तो यह भी सही, लेकिन इससे अच्छी व्याख्या क्या करता है? ऑप्शन नंबर सी करता है, साबित कदाचार एवं असमर्थता के आधार पर संसद के प्रत्येक सदन में, प्रत्येक सदन का मतलब है या तो लोकसभा में विधेयक चला जाए, पहले राज्यसभा में चला जाए, या पहले राज्यसभा में चले जाए, लोकसभा में चले जाए। तो संसद के प्रत्येक सदन द्वारा विशेष बहुमत, विशेष बहुमत का मतलब क्या होता है? टू थर्ड मेजोरिटी पारित करके राष्ट्रपति के आदेशानुसार इसको हटाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Question number nine है, भारत सरकार ने उपभोक्ताओं के हितों के संरक्षण के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया था? इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा डेट पूछ लेगा। कब पारित किया था ये? 1986 में, 1986 में। कब? 1986 में। क्वेश्चन नंबर दस है, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के संदर्भ में कौन सा एक असत्य है? सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। भारत की न्यायिक व्यवस्था एकहरी और एकीकृत है, जिसके सर्वोच्च शिखर पर भारत का उच्चतम न्यायालय है, मतलब सुप्रीम कोर्ट है। उच्चतम न्यायालय दिल्ली में स्थित है, ये तो सभी को पता होगा। करेक्ट है दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर। उच्चतम न्यायालय की स्थापना, उच्चतम न्यायालय की स्थापना अधिकारिता शक्तियों के विनियमन से संबंधित विधि निर्माण की शक्ति भारतीय संसद को प्राप्त है। उच्चतम न्यायालय की स्थापना, कौमा उसका गठन, कौमा उसकी अधिकारिता और शक्ति, यहाँ कौमा छूट गया है।
उच्चतम न्यायालय की स्थापना, कोमा उसका गठन, कोमा उसकी अधिकारिता और शक्तियों के विनियमन से संबंधित विधि निर्माण करने की जो शक्ति है वो भारत की संसद के पास है, पार्लियामेंट के पास है। तो करेक्ट है ये वाला तीनों स्टेटमेंट, तो गलत यही हो जाएगा फिर। उच्चतम न्यायालय के गठन संबंधी प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 में दिए गए हैं, गलत है। 123 में नहीं बल्कि अनुच्छेद 124 में लिखा है कि भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा। क्वेश्चन नंबर 11 है, निम्नलिखित में से कौन सा उच्चतम न्यायालय के क्षेत्राधिकार हैं? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार, परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार और अभिलेख न्यायालय। देखिए सर्वोच्च न्यायालय के ये सारे के सारे क्षेत्राधिकार हैं। सर्वोच्च न्यायालय के पास, भारत के सुप्रीम कोर्ट के पास प्रारंभिक क्षेत्राधिकार भी है और अपीलीय क्षेत्राधिकार भी है और परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार भी है और साथ ही साथ अभिलेख न्यायालय भी है। इसके अलावा उसके पास मौलिक अधिकारों का संरक्षक है वो, और पुनर्विचार संबंधी क्षेत्राधिकार भी है। अगर बात की जाए प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में तो इसके अंतर्गत क्या आता है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में? देखिए भारत संघ तथा कोई राज्य या अनेक राज्यों के बीच अगर विवाद हो जाता है या फिर उत्तराखंड बनाम उत्तर प्रदेश की सरकार के बीच ठन जाती है तो उसके विवाद का निपटार कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा और राष्ट्रपति का ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार होगा। या फिर दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद हो जाता है और जिसमें उनके वैधानिक अधिकारों पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है तो ये सब उसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। अपीलीय क्षेत्राधिकार के अंतर्गत संवैधानिक और दीवानी और फौजदारी मामले आते हैं। परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार के अंतर्गत यह सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है, ऐसा प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 143 में लिखा है। लेकिन यदि सुप्रीम कोर्ट राष्ट्रपति को परामर्श देता है, यदि सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय राष्ट्रपति को परामर्श देता है तो राष्ट्रपति जो है वो ऐसी सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं होता, ये भी याद रखिए। अभिलेख न्यायालय का क्या मतलब है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ उनतीस उच्चतम न्यायालय को भारत का अभिलेख न्यायालय घोषित करता है। इसका आशय क्या है? इसका आशय है कि इस न्यायालय के निर्णय सब जगह साक्षी के रूप में स्वीकार किए जाएंगे और इसकी प्रामाणिकता के विषय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। तो इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री फोर, सारे के सारे सही हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र है? राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र प्रधानमंत्री है, राज्यों का राज्यपाल है और केंद्र के मंत्रीगण भी हैं। ये सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा तो की जाती है। और इसके अलावा और कौन है? महान्यायवादी है, महान्यायवादी, महान्यायवादी। लेकिन यूपीएससी के चेयरमैन नहीं है, ना यूपीएससी के चेयरमैन है, ना फिर ना इलेक्शन कमीशन का अध्यक्ष है, ना ही वित्त आयोग का अध्यक्ष है। तो थर्ड को एलिमिनेट करिए, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। इसका आंसर हो जाएगा केवल थर्ड किस किसमें है? आ, नहीं सॉरी, फोर्थ को एलिमिनेट करिए, फोर ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, तो एक दो तीन इसका आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे होता ना महान्यायवादी तो चार हो जाता है इसका आंसर, क्योंकि यूपीएससी का चेयरमैन प्रसाद पंत नहीं है। अगर राष्ट्रपति इनको हटाएंगे तो बहुमत जाएगा लोकसभा राज्यसभा के पास, उसके बाद दो तिहाई मेजोरिटी के बाद अगर पास होता है विधेयक तब राष्ट्रपति के पास आएगा, राष्ट्रपति मोहर लगाएंगे। लेकिन ये जो हैं ये प्रसाद पयंत्र है, इनके लिए किसी विशेष प्रावधान की आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इंपॉर्टेंट है ये, पूछा जाता है। भारत का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 76 में इसका प्रावधान है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये एक। तो महान्यायवादी भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, करेक्ट। यह भारत सरकार को कानूनी विषयों में सलाह देगा, जब सर्वोच्च विधि अधिकारी है तो कानूनी विषयों में सलाह देगा, करेक्ट है। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है तथा वह उसके प्रसाद पयंत्र पद धारण करता है, करेक्ट है। महान्यायवादी को सहायता देने के लिए एक सॉलिसिटर जनरल तथा दो अतिरिक्त, आगे का किधर है, आगे का मैं पूरा कर देता हूँ, तथा दो अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल होते हैं। महान्यायवादी को सहायता देने के लिए एक सॉलिसिटर जनरल तथा दो अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल होते हैं। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? सारे के सारे करेक्ट हैं, तो एक दो तीन चार, चारों के चारों करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा one two four. Question number fourteen है, अब सीएजी की बात होती है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, करेक्ट है। इसकी पद अवधि पद धारण करने की तिथि से पाँच वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले पूरी हो जाए तक ही अपने पद पर बना रहता है, गलत है। देखिए सिक्सटी फाइव तो है, है लेकिन ये पाँच वर्ष नहीं बल्कि छः वर्षों तक है, पाँच वर्ष नहीं बल्कि छः वर्षों तक है। और जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है वो सेवानिवृत्ति के पश्चात भारत सरकार के अधीन कोई भी पद धारण नहीं कर सकता, करेक्ट है ये। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है, करेक्ट है ये स्टेटमेंट। अलग से पूछा जा सकता है प्रश्न कि सार्वजनिक धन का संरक्षक कौन है, संसद या फिर नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो वन करेक्ट है, थर्ड करेक्ट है, फोर्थ करेक्ट है, दूसरा यहाँ पर इनकरेक्ट है क्योंकि पैंसठ वर्ष तो सही है लेकिन यहाँ छः वर्ष होना चाहिए, पाँच वर्ष नहीं। छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले पूरी हो जाए अपने पद पर बना रहता। आंसर हो जाएगा इसका one three four, one three four, option number C. Question number fifteen है, इनमें से किन उपबंधों के लिए संसद के साधारण बहुमत की आवश्यकता होती है? नए राज्यों का गठन करना है, साधारण बहुमत की आवश्यकता है। राज्य क्षेत्र, उसकी सीमा और उसके नाम में परिवर्तन करना है, साधारण बहुमत की आवश्यकता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन करना है, इसके लिए साधारण बहुमत नहीं, विशेष बहुमत। राष्ट्रपति का निर्वाचन करना हो या फिर राष्ट्रपति को पद से हटाना हो तो इसके लिए विशेष बहुमत लगता है। तो थर्ड को एलिमिनेट करिए, इसका आंसर हो जाएगा केवल एक और दो।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से क्या क्या भारत की संचित निधि पर भारित व्यय हैं? ये भारत नहीं है, भारित, सॉरी फॉर दिस, भारित व्यय हैं, भारित व्यय या खर्चे हैं। राष्ट्रपति के वेतन भत्ते एवं उसके अन्य खर्चे भारत की संचित निधि पर हैं, करेक्ट है। भारत सरकार पर किसी न्यायालय द्वारा दी गई डिक्री या पंचाट भी संचित निधि के अंतर्गत आते हैं, ये भी करेक्ट है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के वेतन, भत्ता तथा पेंशन ये भी संचित निधि में आते हैं, करेक्ट है। ऐसे ऋण, ऐसे ऋण, ऐसे ऋण जिनका दायित्व भारत सरकार पर है, ऐसे ऋण भार, ये देखिए भार है, ये कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक थोड़ी हो गई है। ऐसे ऋण भार, ऐसे ऋण भार जिनका दायित्व भारत सरकार पर है, तो सारे के सारे करेक्ट हैं यहाँ, तो वन टू थ्री फोर हो जाएगा इसका आंसर। एक बार फिर से रिपीट करवा देते हैं। तो भारत की जो संचित निधि पर भारित व्यय हैं, भारित खर्चे हैं, वो कौन-कौन से हैं? भारत का के राष्ट्रपति के वेतन एवं भत्ते और उनके अन्य खर्चे, भारत सरकार पर किसी न्यायालय द्वारा दी गई डिक्री या पंचाट भी है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वेतन, उसका भत्ता और पेंशन भी है। ऐसे ऋण भार, ऐसे ऋण भार का दायित्व जिनका भारत सरकार के ऊपर, ऐसे ऋण भार जिनका दायित्व भारत सरकार पर है, तो सारे के सारे जो हैं भारत की संचित निधि से जाते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में आकस्मिक निधि का प्रावधान है? ये इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा पूछेगा प्रश्न, आकस्मिक निधि किसमें है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में है, 267 में। क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? संसद में वित्त विधेयक के द्वारा भी लोक वित्त का नियंत्रण रखा जाता है। संसद में वित्त विधेयक के द्वारा भी लोक वित्त का नियंत्रण रखा जाता है, लोक वित्त पर नियंत्रण रखा जाता है, करेक्ट है। धन विधेयक के ऊपर विवाद होने पर संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है, करेक्ट है, साधारण विधेयक के मामले में है। वित्त विधेयक को बजट सत्र में विनियोग विधेयकों के साथ साथ पारित किया जाता है, ये बताइए करेक्ट है क्या? भारत की संचित निधि से राशि तभी निकाली जा सकती है जब इसके लिए राष्ट्रपति से अनुमति ले ली जाए। देखिए यहाँ सी भी करेक्ट है। भारत की संचित निधि से अगर आपको राशि निकालनी है तो राष्ट्रपति की अनुमति की नहीं, संसद की अनुमति की आवश्यकता लेनी पड़ेगी आपको। संसद से अनुमति लेनी पड़ेगी और पारित करना पड़ेगा विनियोग विधेयक। भारत की संचित निधि से अगर राशि निकालनी है तो राशि तभी निकल सकती है जब विनियोग विधेयक विनियोग विधेयक पारित किया जाए, ना कि राष्ट्रपति से स्वीकृति। गलत है ये, राष्ट्रपति नहीं, विनियोग विधेयक पारित करके निकालना पड़ेगा भारत की संचित निधि से धन।
जो प्रोसेस है संसद का। क्वेश्चन नंबर 19 है, इनमें से किस राज्य में सबसे अधिक लोकसभा सीटें हैं? देखिए, अगर उत्तर-प्रदेश होता है इसमें तो खट्ट से आंसर दे देते, सबसे ज़्यादा उत्तर-प्रदेश में लोकसभा सीटें हैं। कितनी हैं? 80 सीटें। लेकिन यहाँ पर तो मामला उल्टा हो गया, डालम डोल है ना सब एक ही जैसे। तो लगाइए सबसे ज़्यादा इसमें किसमें होंगी लोकसभा की सीटें। लोकसभा की सीटें सत्रहवीं लोकसभा इसमें चल रही है इस समय, उसके चुनाव हुए थे और बीजेपी की सरकार बनी है। तमिलनाडु में यहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं 39, तमिलनाडु में यहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं 39, मध्य प्रदेश में है 29 और कर्नाटक में है यहाँ पर 28 और गुजरात में कितनी है 26। गुजरात में कितनी है बताइए, गुजरात में कितनी है 26, कर्नाटक में 28, मध्य प्रदेश में 29 और तमिलनाडु में 39। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर 20 है, अंतिम प्रश्न है ये, सत्रहवीं लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। सत्रहवीं लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर कौन है? देखिए ओम बिरला का तो सभी को पता होगा। ओम बिरला क्या है? ओम बिरला है लोकसभा के अध्यक्ष। कहाँ से है ओम बिरला? ओम बिरला कोटा, राजस्थान कोटा से है इनका चुनाव क्षेत्र। और प्रोटेम स्पीकर जो हैं सत्रहवीं लोकसभा के, कौन है वो? वो हैं वीरेंद्र कुमार। वीरेंद्र कुमार हैं सत्रहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर। तो 20 प्रश्न यहाँ पर कंप्लीट होते हैं, इम्पोर्टेंट है सारे के सारे प्रश्न। तो एक लाइक कर दीजिएगा टेस्ट पसंद आया तो, और सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए चैनल से। जितनी भी टेस्ट सीरीज़ इस चैनल पर चल रही हैं सबका Playlist में लिंक हर टेस्ट के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए एक चीज़ और, ओम बिरला का चुनाव क्षेत्र तो हो गया राजस्थान कोटा से, तो इनका कहाँ से है? वीरेंद्र कुमार का जो प्रोटेम स्पीकर हैं सत्रहवीं लोकसभा में, इनका है टीकमगढ़। टीकमगढ़ इनका है टीकमगढ़ मध्य प्रदेश से, याद रखिएगा, कभी सीधे सीधे पूछ लिया जाए तो। धन्यवाद, जुड़े रहिए चैनल से, लेसन देखने के लिए धन्यवाद।